चातुर मास ब्रत की विदि इस प्रकार है इस कथा को भी आप सुनिए इसका भी बहुत बड़ा महत्तम है कुंति पुत्र योदिश्टिर बोले की हे भगवान विश्णु भगवान का सैन ब्रत किस प्रकार किया जाता है सो सब कृपा पूर्वक कहिए इस चातुर मास में यह भी बताएगा कि भगवान किस प्रकार सैन करते हैं जो देव सैनी एक आदस ही हम जिस रूप में मनाते हैं उसका इसमें भी महत्तम ब्रणन है कि इसको भी ध्यान पूरवक सुनिए तो भगवान बोले की हे राजन मैं आपको विश्णु के सैन का ब्रत कहता हूं अब ध्या भगवान को उठाना चाहिए लौंद मास यानि की अधिक मास के आने पर भी विदी इसी प्रकार चलती रहती है इस विदी से अन्य देवी देपताओं को सैन ना करना चाहिए आसाण मास के सुक्ल पक्ष की एक आदस ही का विदी पूरवक ब्रत करना चाहिए उस दिन विश की आपर सैन कराना चाहिए उनको दूप दीप नैवेद आदी से पूजन कराना चाहिए भगवान का पूजन सास्त्र ग्याता ब्रहमनों के द्वारा करना करना चाहिए ततपश्यात भगवान विश्णू की इस प्रकार स्तुई करनी चाहिए यह भगवान मैंने आपको सैन कराया है आपके शैन से संपूर्ण विश्व सोजाता है इस तरह विश्णु भगवान के सामने हाग जोड़कर प्रातना करनी चाहिए कि हे भगवान अब आप चार मास तक सें करें तब तक मेरे इस चातुर मास ब्रत को निर्विदन रखें इस प्रकार विश्णु भगवान की स्तुती करके शुद्भाब से मनुष्व को दातुन आदिक के नियम को ग्रहन करना चाहिए विश्णु भगवान के ब्रत को शुरू करने के पांच काल वर्णन किये गए हैं देवशेनी एक आदसी से लेकर देवुत्थान एक आदसी तक चातुर मास ब्रत को करना चाहिए द्वादसी पून मासी अश्टमी या संक्रांती को ब्रत प्रारम करना चाहिए और कार्तिक मास के सुक्रपक्ष की द्वादसी को समाप्त कर देना चाहिए इसके ब्रत के समस्त पापनश्ट हो जाते हैं जो मनुष्व इस ब्रत को प्रती दान का प्रतक प्रतक फल सुनिये, जो मनुष्य देव मंदिरों में रंगीन बेल बूटे बनाता है, उसे साथ जनम तक ब्रहमण की योनी मिलती है, जो मनुष्य चातुर मास के दिनों में विश्नु भगवान को दही, दूद, घी, शहद और मिश्री के द्वारा इश्नान कर चाता है, वह बैववशाली होकर सुक भोकता है, जो मनुष्य स्रद्दा कूर्बग भूमी स्वन दक्षना आदी भ्रहमणों को देता है, वह स्वर्ग में जाता है, जाकर इंद्र के समान सुक भोकता है, जो विश्नु भगवान की स्वन प्रत्मा बनाकर धूप, दीप, नेवेद आदी से भगवान की पूजा करता है, वे इंदर लोक में जाकर अक्षय सुख भोगता है, जो मनुष्य चातुर मास के अंदर नित्पृति तुलसी जी भगवान को अरपित करता है, वे स्वण्ड के बिमान पर बैठ कर विश्नु लोक को जाता है, जो मनुष्य वि पूजा करते हैं, उनको विश्नु लोक की प्राप्ती होती है, इस चातुर मास ब्रत में जो मनुष्य संध्या चल्र वगवान के अब गुश्य च्प्र रिचानल से चुछूर जो विश्णु वंदिर में नित्य प्रती दिन 108 बार गाईत्री मंत्र का जाप करते हैं, वे पापों में लिफ्थ नहीं होते हैं, जो मनुष्व पुरान तता धर्म सास्तर को सुनते हैं, और बेदपाती ब्रहमन को वस्तरों का दान करते हैं, वे धनी, घ्यानी और किर्थीम जो मनुष्य भगवान या शिव जी का आश्मनल करते हैं, और रंत में उनकी प्रत्मादान करते हैं, वे पापों से रहित होकर गुडवान बनते हैं, जो मनुष्व सूर नारायन को अर्द देते हैं, और समाप्ती में गौधान करते हैं, उनको पूरी आयू स्वस्त देप प्राप्त होता है तता कीरती मिलती है कीरती धन और बल पाते हैं चातुर मास में जो मनुष्य गाईत्री मंत्र द्वारा तिल में होम करते हैं चातुर मास समाप्त हो जाने पर तिल का दान करते हैं उनके समस्त पापनष्ट हो जाते हैं और निरोग सरीर मिलता है तता सुपात संतान होती है जो मनुष्व चातुर मास ब्रत में अन्य से होम करते हैं और समाप्त हो जाने पर घी घड़ा और बस्तरों का दान करते हैं वे अश्वर शाली होते हैं जो मनुष्व तुलसी जी का तुलसी जी को धरन करते हैं तता अंत में विश्णु भगवान के निमित ब्र बाते हैं और अंतमे सुंख की दूरवा दान करते हैं तता दान देते समया जो इस प्रकार की सुती करते हैं के हे दूरवे जिस भाती इस प्रत्वी पर साकां सहीत तुम फेली उई हो उसी प्रकार मुझे भी अजर अमर सन्ताम दो ऐसा करने वाले मनुष्य के सब अंको द्हुनी वाला गंटा दान करना चाहिए इस प्रकाराइस्ति करनी चाहिए कि यह भगवान धे जगतपते 3 लेएा मुए आप सब आप सबी पापों को नश्ट करने वाले हैं आप मेरे योग वाल कौन वह योग कारों को ना करने योक्ब कारों को करने से जो पाप उत्पन होता है उनको नष्ट की जिये चातुरमाज ब्रत के अंदर जो नित्पृति भ्रामणों का छरणायम्रत पान करते हैं वे समस्त पापों तता दुखों से छूट जाते हैं और अयुवान लक्ष्मिवान होते हैं चातुरमाज ब्रत के समाप्त हो जाने के बाद ही गौधान करना चाहिए यदि गौधान ना कर सको तो बस्त्रदान अवश्य करना चाहिए जो भ्रामणों को नित्क परती नमस्कार करते हैं उनका जीवन सफल हो जाता है और समस्त पापों से छूट जाते हैं चातुर मास ब्रत की समापती में जो भ्रामणों को भोजन कराता है उसकी आयू तता धन्मे ब्रद्धी होती है जो अलंकार सैत बच्छडे बाली कपिला गाये बेत पाटी ब्रामण को दा गड़ेश जी को नित्त नमस्कार करते हैं उनकी आयू तता लक्षमी बढ़ती है और जदी गड़ेश जी प्रशन हो जाएं तो उसे मनवांचित फल प्राप्त हो जाता है गड़ेश जी और सूर की प्रतिमा ब्रहामण को देने से सब काम कर्मों की सिद्धी होती है जो दौनों रित्वों में महादेव जी की प्रसनिता के लिए तिल और बस्त्रों के साथ तावे का पात्र दान करते हैं उनके यह सुंदर स्वस्थ और सुंदर शिभ्भक्त संतान होती है चातुरमास ब्रति समाप्ति कर चांदी पात्र या तावा पात्र गुड़ और तिल के साथ दान करना चाहिए जो मनुशुब विश्णु भगवान के सेन करने के उपरांत यता सक्ति बस्तर और तिल के साथ सुंदर दान करते हैं उनके समस्त पापनश्ट हो जाते हैं और इस लोक में भोग तथा पर लोक में मुक्ष प्राप्त होता है चातुरमास ब्रत के समा समाप्त होने पर सयया दान करते हैं उनको अकश्यय सुक मिलता है और कोवेर के समान धनवान होते हैं वर्षा रितिव मों जो गोपी चंदन देते हैं उन पर वगवान अत्त प्रसन होते हैं ब्रत के समात्थ हो याने पर इस प्रकार उधा पान करना चाहिए चार छटाक याने की 200 गराम वा आठ छटाक याने की 500 गराम बाले तावे के आठ पात्र या 48 छटाक धाई किलो का एक तावे का पात्र लेकर उसमें सक्कर भरकर तता बस्त्र फल दक्षणा सहित भ्रामण को दे देना चाहिए शकर सहित तावे का पात्र सूर को प्रिय यह है इससे मनुष्य के समस्त रोग नष्ठ हो जाते हैं उसके दांस के प्रभाव से बलवान कीर्थीवान संतानुत पन होती है यह कुनती कुत्र इस चातुरमास ब्रत को करने से करने वाला मनुष्य गंदरव विद्ध्या में निपुण और इस्त्रियों को प्रिय होता है, जो मनुष्य चातुर मास बरत्में ब्रहमनों साख, फल, आधी देते हैं। और अंत में यथा सकती दान दक्षणा वस्तरादी देते हैं, वे सुखी राजयोगी बनते हैं, शाक और फल देवता तथा मुनियों को प्रिय है, अता उसके देने से देवता प्रसंद होते हैं, जो मनुस इस ब्रत में प्रती दिन सौंट मिर्च पीपल और दक्षणा के और अंत में स्वर्ख हो जाते हैं, जो तमाकु घाना छोड़ देते हैं, उनसे देवता प्रसंद हो जाते हैं, और अनंत धन देते हैं, इस ब्रत में जो मनुस इस लक्षमी या पारवती की प्रसंदा के लिए हल्दी का दान करते हैं, और अंत में चांदी के पात्र में हल् रखकर दान देते हैं वे इस्त्रियां अपने पती के साथ और पती अपनी इस्त्री के साथ सुख भोगते हैं इससे उन्हें सोभाग अक्षे धन तता सुपात्र संथान मिलती है और उनकी देव लोक में पूजा होती है इस ब्रत में जो मनुष्य शिव्जी और पारवटी की पूजा करते हैं तता दक्षणा बस्तर स्वण आदी दान करते हैं और ब्रत के शुरू में सिवलिंग की सापना करते हैं गौ वेल दान करते हैं और ब्रामणों को मिंठा भोजन कराते हैं उन्हे संपत्ती और किर्थी मिलती है और इस लोक में सुक भोग करवै अंत में शिव現在 लोक को जाते हैं इस वरत में बामन भगवान की प्रसनता के लिए ब्रहामनों को धई से युक्त भात खिलाना चाहिए यदि ये नित ना हो सके तो अश्टमी अमावस पूनमासी और प्रतेक रवीवार या शुक्रवार को खिलाना चाहिए ऐसा करने से इस लोक में धंधन पुत्र तता विश्नु भक्ति संतान मिलती है और अंत में विश्णु लोक को जाते हैं मनुष्य दान तता आभु संद से युक्त बच्छडा साइत गौका दान करते हैं वैस लोक में ज्ञान और किसी के सेवक नहीं बनते अंत में ब्रह्म लोक में जाकर पित्रों के साथ शुख प्राफ्त करते हैं इस ब्रत में जो बश्त्र युष्नु लोक को जाते हैं और बैलों के साथ आठ हल्दान करते हैं और शाक मूल फल आहार करते हैं तता यग्यो पयो ब्रत करते हैं अंत में दूद वाली गौग दान में देनी चाहिए वे विश्णू लोग को जाते हैं जो मनुष्य दोनों रित्वों में केला केले के पत्र और पलास के पत्तों पर भुजन करते हैं तता कांसे का पात्र और बस्त्रदान करते हैं वे इस लोक में सुक भोगते हैं चातुरमास ब्रत के प्रभाव से ब्रहामण घात करने वाला सुरा पीने वाला बालुकों को मारने वाला असत्य भासड करने वाला इस्त्री को मारने वाला किसी के ब्रत को बिगालने वाला अगम्या गमन करने वाला ब् और अंतमे निर्वाण पत को पाते हैं चातुर मास बरत के अंतमे जो मनुष्य भ्रहमण को आवुशन युक्त चंदन सही बैल का दान करते हैं तता उसे सटरस युक्त भोजन कराते हैं उन्हें विश्णू लोग की प्राप्ति होती है जो मनुष्य भगवान के सें करने पर नित्पृति रात्री जागरण करते हैं तता अंत में भ्राम्णों को भोजन कराते हैं जो मनुष्य भक्ति पूर्वक भगवान की पूजा करते हैं, वे विश्णु लोग को जाते हैं, जो भगवान का सेयन करने के बाद भूमी पर सोते हैं, तता अंत में सय्या दान करते हैं, उनकी शिव लोग में पूजा होती है, चातुर मास ब्रत में जो मनुष्य में थुन नहीं करता वह बलसाली यसस्वी और लक्ष्मीवान गहन होता है तथा अंत मैं स्वर्ग प्रफ को जाता है जो मनुष इस व्रत में उत्तम चावल यह जोका दान करते हैं व्र सब्स्वरब को जाते हैं च 210 नहीं काता तता अन्म्म अन्त में कासे या मित्टी के पात्र में तेल भर कर दान करता है वे विश्ञोब को जाता है । जो ब्रत में साक नहीं खाता और अन्त में 10 प्रकार के साख बेटपाती ब्राहम मंद को दान देता है वेशोलोक को जाकर ख्याती प्राप्त करता है जो मनुष्च इस ब्रत में ग्योंग को त्याक कर भोजन करते हैं तता स्वन का दान करते हैं उन्हें अश्वमेग यक्का फल की प्राप्ती होती है जो मनुष्च इस ब्रत में अपनी इंद्रियों का दमन करते हैं उन्हें अश जो शनान करके भगवान की पूजा करते हैं, वे हरी लोग को जाते हैं, जो मनुस इस ब्रत में मिंठा खटा खटवा पदार्त को त्याग देते हैं, वे समस्त द्रुगणों से छूट कर स्वर्ग को जाते हैं, जो मनुस इस ब्रत में चंद्रायन ब्रत करते हैं, वे श्वर् सोते हैं उसस दिन ब्राम्रों को दान बस्त्र तता भोजन देना चाहिए यह समस्त भैद्वाटी प्राम्र को देना चाहिए चोरी करने वाला मत्पान करने वाला आगम्या-गमन करने ताजिया करने वाला दान देने से उल्टा आप ऐसे बहां मडन कौ गिसी प्रकार का दान नहीं देना चाहिए उल्टा उससे पाप और लग जाता है नरकी प्राप्ती होतीए यह चातुर मास महत्तम था और देवशेन एक आदस ही यदि इसमें किसी प्रकार की तुट्टी हो तो शमा कीजिएगा जो भी इस ब्रत की पुस्तक में लिखा हुआ है उसी प्रकार मैंने आपको यह कथा ब्रणन की है बोलिए जय जय श्री राध है